नमस्कार साथियों आप सभी का उत्करश के YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है साथियों आप सभी को जिस पल का इंतजार था जो पल आपकी पड़ाई को और जादा बुस्तब कर सकता है आपकी रहननेती को एक नई दिशा दे सकता है हम सभी को एक ही बात का इंतजार था कि 2021 का माध्यमिक सिक्साबोड राजस्थान का पेपर इस बार कैसा रहेगा उनमें क्या-क्या बदलाव होने वाला है उसके लिए मैं और पवन सर आपसे बाते करने वाले हैं आपसे चर्चा करेंगे इस बार क्या-क्या बदलाव आया और आप अपनी तैयारी को कैसे मजबूत कर सकते हैं बिल्कुल सर आपको बता दूँ और स्टुडेंट्स को भी बता दूँ कि RBSC ने सर अपनी ओफिशल वेबसाइट पे जो है क्लास 10 के लिए जो बोर 2022 के लिए नमूना प्रस्ण पत्र जारी कर दिये और उनमें जो हर विश प्रस्ण आएंगे कितने तैम में करना होगा ये सारे प्रस्ण जो है चर आज कर से वीडियो में तो आप मिलकर इस्टूडेंट्स को देंगी तो पूरा वीडियो आपको देखना है और हम अपनने हम सर पहले विशेर पछले विशें ठीक है तो पहला भी से उस में सर बता बढ़ाव नहीं मतलब पहले भी 80 अंक का पेपर होता था इस 17 में भी 80 अंक का ही पेपर होगा और 20 अंक जो रहेंगे वो आपके 17 अंक के रहेंगे जो विध्याले से जाएंगे अब यहाँ पर सबसे बड़ा बदलाव दोस्तों सबसे बड़ा बदलाव क्या कहना चाहेंगे सर आप बच्चों से जो बदलाव आपको दिखाई दे रहा है बेलकुल सर सबसे बड़ा बदलाव है हर वर्स दो है सबा तीन गंटे नी तीन गंटे 15 मिनट का पेपर होता लेकिन सर यहाँ पर बारी रिडक्शन हुआ है तो सर आप मुझे बताएं यह 2 गंटे 45 मिनट और यह आधा घंटा कम कर दिया तो क्या यह बच्चों के लिए अब एक समश्या खड़ी नहीं हो गई त्यूंकि आधे घंटे पहले करना मतलब 30 मिनट का समय कम सभी विशोय में तो यह 30 मिनट का गैप किस वज़े से दिख रहा है सर जी देखो कोविड की स्थतिया रही है तो बिलकुल यहां पर डो गंटे 45 मिनट मतलब आपके प्रश्णों की संख्या कम हो गई जिससे आपका समय भी कम हो गया तो बिलकुल भी घवराने के आवश्यक्ता नहीं है दोस्तों कि उतकर्ष ओन-लाइन इसकूल आपके सात खड़ा है पारीक सरो पूरी बारीक इसे आप को गनित का एैनलाइसिस करवाने वाले हैं ये प्रस्नों के प्रकार यह है प्रस्णों की संख्य कितने अंक अध्याइ पर प्रस्ण की बाद व्याइए और उन का ट्कष औरolar यह अध्य इन अस्क पकार वह व्य. वस्तु निष्ट थीक है वस्तु निष्ट यानि option वाले emceq type प्रस्ण 18 प्रस्ण होगे हर प्रस्ण एक अंका है यानि 18 नंबर हो गये 18 वंज़ा 18 ठीक है अगला है अती लगूत्टरात्मक में देखे 12 प्रस्ण के जहां पे आपको जो एक एक सब्द या एक लाइन का जवाब दीना है या फिलिंग दबलाइंस हो गये रिप्तिस्तान वरो इस टाइप के तो बारा प्रस्ण रहेंगे हर प्रस्ण एक अंका यह बारा नमबरी हो गए अगला बात करें लगुतरात्मक वन और डूसरा है लगुतरात्मक सेकंड यहां लगतरात्मक 1 और 2 डेखिये लगतरात्मक में देखे तो यहां 13 प्रस्नें पर प्रस्न 2 नमबर का 13 into 2 26 हो गए और यहां जो 2nd type है उसमें देखी चार प्रस्ने और कर प्रस्न 3 नमबर का यानि यहां थोड़ा आपको बड़ा उतर लिखना पड़ेगा क्योंकि देखो number देखो number के according आपको answer सब्द सीमा तय करनी है तो 4 into 3 12 हो गए उसके बाद बाद में है निबंदात्मक निबंदात्मक में देखते हैं तो 3 प्रस्ण रहेंगे और इसमें आपको अथवा वाले भी मिलेंगे यानि आपको ये नहीं आता है तो अथवा वाला नी प्रिखाने आप अच्छे से मेहनत भी कर रहे हो और 20 नंबर आपके 17 के रहेंगे ये टाइम भी जो है लगबक टाइम बताया है अपने website पे आर बीए सीडी के इस्टुटेंट्स को इतना एवरेज टाइम लग सकता है 35-25 मिनट इस पार्ट को 45 मिनट लगबक एक सो पैसट 65 मिनट लगबक आपके हो जाएंगे नि 2 गंटे 45 मिनट बराबर टाइम बैट रहा है ठीक है और ये परसेंटेज की कितना क्या लेगा अब आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि कौन से चेप्टर का सर ये जो है इस्टुडेंट को बहुत ज्यादा रहता है कि किस चेप्टर क जितने अंक का है वो हमें मालूम होना चाहिए ताके आप उसकी तैयारी और मजबूती से कर सके आपने छोटा अध्याय जिसका अंक भार कम था वो अच्छे से पढ़ा और एक बड़ा अध्याय जिसको आपने सही से पढ़ा नहीं या सोचा कि ये बाद में करूंगा उसको ध्यान से पढ़ा नहीं तो शायद वहाँ पर आपको बहुत बड़ा नुक्सान हो सकता है तो अंक भार जो है वो बहुत जरूरी होता है क्योंकि आप एक युद्ध में उतरने जा रहे और आपको ये भी नहीं पता कि मेरे पास कौन-कौन से हतियार है और कौन सा हतियार देखे शुडेंट गणी तरी से की बात करें तो आपके देखे पहला अध्या यानि चैप्टर वन वास्तविक संक्या है उसका अंक बार चार नमबर नहीं टोटल हंडेट परसंट का पांच परसंट लिए वैठा है नहीं चार नमबर ठीक है और बहुत इजी चैप्टर ल नाम से भी जानते है नहीं ग्राफ वाला चैप्टर और वेटेश भी देख लो इस्ट्डेंट्स नौ नमबर का आ रहा है ठीक है यानि 11.25 प्रतिसर्थ ठीक है अगला है द्वीगास समीकर्ण यानि आपके AX स्क्वेर प्लस BX प्लस C बराबर 0 रोप वाला पांच नमबर जो जामीती बहुत जो है तफ भी बानते थे इस्टूडेंट्स के लिए जटिल रहती थी वहाँ बेकी बहुत चैप्टर्स कम कर दियें केवल चैप्टर 11 रचनाएं और रचनाएं में से 11 नमबर के सवाल आ रहे हैं परकार पेहन चंदा इसकेल आपको अब 11 नमबर दिला जाने वाले हैं ठीक है वेटेज भी देख लीजिए 13.75 अगला है निर्दे सांग जामीती ये दोनों चैप्टर इस्टूडेंट्स जानते हैं फॉर्मूला बेश्टे तो निर्दे सांग जामीती में भी 6 नमबर के सवाल पूछे जाएंगे अगला है त्रिकॉन मीती परी में आपको जाना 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 है और 15 नमबर देखे 15 नमबर बहुत बड़ी बात है यहां भी फॉर्मूला बेश्टे आपको टेबल बनानी है उसके आदार फॉर्मूला लगा कि जो भी पूछे वो ग्याद करो 15 नमबर यहां हो गए और अंतीन चैप्टर बहुत ईजी प् चार नमबर के सवाले 5 परसेंट है और टोटल इनका अंकबार 80 है तो मैस का मैंना आपको पूरा बता दिया चैप्टर वाइज आपको पता लगया होगा मुख्य तया आपको यह पार्ट पर ज्यादा फोकस करना है पढ़ने तो सारे हमें 100 नमबर लेकर आने हैं हमारा जो ड्रीम 100 का जो सपना होगी पूरा करना है लेकिन मुख्य तया आपको इन चैप्टर पर विश्य फोकस करना है तो बिलकुल साथियो और ड्रीम 100 की फोज हो जाओ तैयार क्योंकि अब बूड ने अपना नमूना पत्र जारी कर दिया है वो देख सकते हो आप यह नमूना पत जैसा कि आप देख रहे ऊसी प्रकार जो शुरुवात में वस्तु निस्त प्रसणा आपके सामने दिखाई दे रहे हैं जिसके अंदर आपको चार विकल्प रे रखे होते चार और ऑप्शन में सएक तै करने होते है तो यह विकल्प फाले कुल प्रसने होते हैं बारा जैस का भाव यह हुआ दोस्तों कि ये 12 प्रश्ण उसके बाद 6 प्रश्ण हो गए आपके रिक्तिस्तान के तो 12 और 6 कितने हो गए 18 तो आपकी गणित बहुत प्लस सी पढ़ते हैं निर्देशान जामिती भुज और कोटी साइन थीटा कॉस थीटा त्रिकॉण मिती आपके सामने आगई प्राइट का जिसमें सिक्की उचालने की बात की जारी है माध्य माध्यक बहुलक सांक्य की तो सर आप क्या कहना चाहेंगे पेपर किस अनुरूप जो है आपके बोड एक्जाम में भी पेपर आएगा यही तैयारी अभी भी आपको अनवरत जारी रखने है ताकि कोई प्रॉब्लम नहीं रहे तो इसी तरह देखो छटवा साथवा आठवा दसवा यह सब आपके बाग बह के अंदर दू दू चल रहे हैं ठीक है और इसी नहीं कि बहुलक वाला सवाल पांच या अच्छे नंबर में दो नंबर में भी पूचा जा सकता प्राइक्ता हो गई अब बात करते पार सी तीन तीन नंबर के यहां देखो आप्सन वाले भी क्वेस्चन है वान लीजी को इस्टुडेंट को यह उपर वाला नहीं आए तो अब देखकर कह सकते हैं इसी तरह 20 वाला सवाल चार नंबर का आले खिवीदी से और ग्राफ पेपर भी आपको जो है अवेलेबल करवाय जाएगा और सबसे बड़ी बात यह को ग्राफ वाले में भी अथवा वाला सवाल हमेशा नहीं आता है लेकिन अथवा वाला सवाल य जहाँ परaneous मादयत उपर है और अतवा में बहूलख है अब बस यह लेंगविज का यहाँ पर यह बहूलख चार नंबर का है और वाहां पीछे हमने देख़्ा था बहूलख का सवाल दो नंबर का बस आपकी सब्स सीमा Month करणी है है यहां सीधा formula लिगाओ सीधा आप answer न हम अगले विज्यान विष्याइप पर जहां हमारे विज्यान के एक्सपर जो है संदीप तवर्षार आपके साथ है अब वो पूरी चर्चा बताएंगे विज्यान पर तो साथियों विज्ञान विशे की बात करूं तो यह तो सभी विशयों की जननी है और बता दूं कि अवधी जिस पर पहले ही बात कर चुका हूं दो घंटे 45 मिनट हमारे लिए इस सत्र में मिलने वाले हैं और अंकभार कितना रहेगा दोस्तों विज्ञान विशे का भी अंक चाल या उससे पहले की पेपर में कम देखे जाते थे पर इस बार जो आप पढ़ने जा रहे हैं और जो सत्र का पेपर रहेगा आपका विसमें वस्तुनिस्त प्रशन आ रहे हैं इसका मतलब है आपके MC क्यूब रहेंगे और साथ ही फिल इंद ब्लैंक मतलब रिक्तिस्तान भी रहने वाले तो यहां पर आपका 12 प्लस 6 तो 12 प्लस 6 मतलब कुल प्रशन किते हो गए 18 प्रशन तो 12 प्रशन हो गए MC क्यूब के जिसमें 4 विकल्ब और 6 प्रशन हो गए आपके रिक्तिस्तान के तो साथियों प्रते कांग एक अंग का पेपर एक अंग यहां पर इसका रहेगा और यहाँ पर आप देख सकते हो संभावीत समय भी दे रखा है कि इन 18 प्रश्णों को करने में हमें कितने समय लगेगा उसी प्रकार अतिलगुतरात्मक मतलब छोटे प्रश्ण जिनका उत्तर केवल एक शब्द हो सकता है या बहुत शॉर्ट आंसवर जिसको कहते है एक लाइन दो लाइन जिसमें परिभासा हो सकती है कोई मात्रक सूत्र इस प्रकार की प्रश्ण जो है वो अतिलगुतरात्मक में रहेंगे और उन प्रश्णों की संख्या जो है वो कितनी है दोस्तों बारा और प्रतेक प्रश्ण एक अंक का रहने वाला है तो इस प्रकार संब्भावित समय भी हमारे सामने आ चुका है 17 मिनट फिर चलता है थोड़े बड़े प्रशनों पर बड़े प्रशनों का मतलब हो गया दोस्तों लगउतरात्मक प्रशने क्या है तेरा प्रशनों की संख्या है और अंकभार कितना रहेगा दो इनका उत्तर थोड़ा हो सकता ह परिभासा, सूत्र, मात्र, कुछ भी पूछा, कोई conceptual question हो सकता है, कोई प्रयोग से जुड़ावा प्रशन हो सकता है, तो तेरा into 2 कितने हो गए दोस्तों, यहाँ पर 26, उसी प्रकार दिर्ग उत्तर ये प्रशन जिसमें आप प्रशनों की संख्या देख रहे हैं, चार बड़ प्रशन रहेंगे दोस्तों और ये बड़े प्रशन, छोटे-छोटे प्रशनों में टुकडे में होता है, जैसे मान लीजिए कि मस्तिक्स का पूछा, तो डाइग्राम पूछ लिया, साथ में कोई एक भाग पूछ लिया, उसका कारिय पूछ लिया, तो इस प्रकार प्रतेक का अंक कितना है चार तो यह और में मिलने वाले प्रश्ण पत्र बहुत अच्छा बनाया है आप लोगों के लिए बहुत फाइदे मन रहेगा इसी अनुसार हमें अब आगे की रणनिती बनानी है यह एक नमुना है दिखाने के लिए आपकी तैयारी को और जादा मज अध्याए तो रसाइन विज्ञान में पहला पाठ जो है दोस्तों वो है रासाइनिक अभीक्रिया समीकरण अमल शार लवन धातू अध्याए तो आप देखो संयोजन वियोजन विस्तापन विस्तापन यह सब आठ अंक यहाँ पर दिखाई दे रहे उसी प्रकार अमल क्या होते है शार क्या होते है लवन क्या है ब्लीचिंग पाउडर फेकिंग सोड़ा यह सब आपको 9 नंबर दिलाने वाले हैं और धातू अधातू जिसमें धातू के और अधातू की गुणों पर बात करते है तो यह साथ अंक आपको दिलवाएंगे तो साथियों कैमेस्ट्री क का दूसरा भाग जो की होता है जी विज्ञान जिसमें हम हमारे सरीर को बहुत ही अच्छे से जानते हैं हमारा सरीर कैसे काम करता है सिस्टम कैसे काम करता है क्या-क्या चीजे रहती है कौन-कौन से तंत्र होता है जैसे रिदे हुआ, पाचन तंत्र हुआ, सोसन तंत्र हुआ तो ये सब पढ़ने को मिलता है दोस्तो जैव प्रक्रम बड़ा प्रश्णयों बनने की संभावना है इसलिए देखो वेटेज भी नो अंकों का दिया गया है फिर बात करते हैं नियंतरन एवम संबनवाई कंट्रोल एंड कॉडिनेशन मस्तिक्स और मेरूरज्जु और तंत्रिका कोशिका और पादप हर्मोंस पे बात करेंगे तो आठ अंक यहाँ पर भी मिले उतना ही जीव विज्ञान को भी मिलने जा रहा है उसी प्रकार फिजिक्स को कैसे भूल सकते हैं फिजिक्स जिसमें बहुत सारे नियुमेरिकल प्रश्णों आंकिक प्रश्णों इतने सारे डाइग्राम से भरा हुआ हमारा भौतिक विज्ञान तो प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन विद्यूत और विद्यूत धारा का चुम्बक ये प्रभाव तो ये सारे भौतिक विज्ञान के अंतरगत आने वाले हैं इनका वेटेश भी ज़रा देख लेते हैं सबसे पहले प्रकाश फिर से बात करूँ तो ये प्रकाश जो ह ये छेतर चुम्बक ये बल रेखा हैं मोटर जनित्र ये सब पढ़ते हैं दोस्तों तो ये आपने देखा नो और आठ सत्रह और फिर सत्रह और आठ कितने होगे पच्चीस मतलब भौतिक विज्ञान का वेटेज एक अंक जादा है और साथ में जरा प्रकरती का ध्यान करना बहुत जरूरी है तो हमारा परियावरण और प्रकरतिक संसाधनों का संपोशित प्रभंदन ये प्रकरतिक विज्ञान भी आपको दिलाएगी पूरे साथ अंक मतलब ये भी पढ़ना है ऐसा नहीं है कि कम अंक है तो उनको न पढ़े तो पवंसर ये है हमारे पूरे विज अति लगुतरात्मग भी होंगे और लगुतरात्मग होंगे और बड़े-बड़े निवन्दात्मग प्रशन होंगे डाइग्राम संगे नियुमेरिकल होंगे तो पवंसर एक बार दिखा दीजिए बच्चों को की विज्ञानका पेपर किस प्रकार का रहेगा तो आप बहुँ चैनात्मक प्रश्ण हैं विकल्थ वाले प्रश्ण हैं चार विकल्थ आपको मिल रखे हैं देख रहे हैं आप सभी बिलकुल और ये देखे पादप हारमों से जुड़ा हुआ नियंतरन समंधवाई का ध्या है फिर लैंस का प्रश्ण ओम के नियम विभवांतर परा रिक्तिस्तान यहाँ पर और अगले पेच पर एक मतलब कुल मिला कर कितने हो गए दोस्तों छे प्रश्ण मतलब रिक्तिस्तान के बीचे चलते हैं आतिलगुतर आत्मक जिसमें आप एक शब्द एक पंक्ति में उत्तर दे सकते हैं एक अंक मिलने वाला है आपको इसके भी प्रश्ण देख सकते हो कुल बारा प्रश्ण है तो बारा प्रश्ण बारा अंको के रहेंगे यह भी फिर चलते हैं हम खंड बह की और जिसमें हम वहाँ पर देखेंगे कि अब दो अंको के प्रश्ण सब्द सीमा भी दे रखी है 50 शब्दों तक तो जिस प्रकार आप तिन अंकों के भी देख पा रहे हो तो आप यहां पर तीन अंक फिर देखो समझात समरूप और यह आनुमाई तो हम पहले की तुलना में और इस बार की तुलना में पाउंसर आप क्या कहना चाहेंगे बच्चों को पहले कैसे प्रशना आते थे और अब क्या इनको एडवांटेज मिला इस सत्र का पेपर इनको किस प्रकार लाब दायक रहा वो इनको बताईए बिल्कुल सर विध्यार्त विध्यार्त में भी देखी बहुत आसान पेपर है और गुरु जी ने हमें अच्छे से पताया बताया भी और पूरा पेपर का सॉल्यूशन भी संदीव सर आपको कराएंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा जो भी आपके कॉंसेप्ट है सब्द सीमा व और अब है सामाजिक विध्यान दो घंटे 45 मिनट इसको भी मिलने वाले हैं दोस्तों अवधी वही पूरणान कितना है असी अंक मतलब ये भी असी अंक का है SST और यहां पर सर आपको बताएंगे कि किस प्रकार यहां पर लगभग सभी का जो पेपर पैटन है वो बिलकुल समान है विलकुल प्रस्नों का जो अंक बार आप देख पालो लगातार समान नजर आ रहा है वस्तुनिष्ट यहां पर भी आप देखिए प्रस्न 18 एक नंबर के 18 नंबरी हो गए अती लगुतरात्मक भी देखिए 12 सवाल है इसी तरह लगुतरात्मक फर्ष्ट और लगुत लेकर आने है अब किस तरह चैप्टर का रहेगा हर अंक बार वो सर आपको बता देंगे एसे श्टी में भी बिलकुल दोस्तों तो यह है आपका विशेवार और आप सभी को पता है कि विज्ञान की तरह सामाजिक विज्ञान को भी क्यूंकि आगे किवल सामाजिक लग रह चाहूंगा और उस हिस्ट्री के अंदर आप पड़ चुके है यूरोप में रास्ट्रवाद का उदय भारत में रास्ट्रवाद और भूमंडली कृत विश्व का बनना ये तीन अध्याई दोस्तों जो की इतिहास की माने जाते हैं बिलकुल सातियों ये तीनों आपके हिस् की बात करूं तो वह भी 20 और अंत में अगर मैं अर्थ सास्तर की बात करूं तो वह भी 20 तो यहां पर ये देख सकते हो आप साथ और साथ 14 और छे 20 तो ये तीनों अध्याई मिलकर कितने अंक्य हो गए दोस्तों 20 तो ये भारत में रास्ट्रवाद भूमंडली कृत यहां पर बन सकते हैं याद रखना कि इतिहास मैंसे हमेशा बड़े प्रश्नों बनते हैं मतलब निबंदात्मक प्रश्नों आने के चांस जादा रहते हैं फिर बात करते हैं भूगोल की हमारी भूगोलिक विशिस्टाओं पर बात करना चाहेंगे कि भारत में कौन-कौन स संसाधन है उनमें क्या-क्या विकास है तो संसाधनों के बारे में नभी करनिय जैव साथी मृदा मृदा के बारे में तो ये पहला द्याय मृदा में भी कई प्रकार की काली मिट्टी लेटराइट मृदा यहाँ पर अलग-अलग और ये आपका यहाँ पर जो अध्याय ये भुगोल का अध्याय साथियो फिर बात करूं यहाँ पर जल संसाधन के बारे में बिलकुल जल संसाधन जल हमारी बेहद मांग रहती है क्योंकि जल ही हमारा जीवन है और जल की बिना जीवन संभव नहीं इसलिए जल संसाधन में आ करनी है कौन-कौन से तकनीक अपनाई जाती है तो यह साथियों भूगोल और साथी एगरी कल्चर क्रिशी पर बात करें तो हमें पता है फसल फसल के प्रकार साथी क्रिशी किस प्रकार अर्थ व्यवस्ता में अपनी भूमी का निभारा है और क्रिशी पर जुड़ेवे जो प दिखाई देती है और खनीच की बात करूँ तो आपने पढ़ाई होगा धात्वीक अधात्वीक बहु मुल्य और ये सारी चीज़ा जिसमें अलग-अलग जिसमें लोह ऐस की पेटियों पर बात करते हैं तो वह अच्छा प्रशन है तो यहां पर कई प्रकार के प्रशन तो सा भूगोल से जो है वह शौट टाइप एमसी क्यूब या बड़े भी प्रशन बनेंगे तो दौनों प्रशन मतलब कुल प्रकार से ऑवरॉल एनलाइसिस करके सस्ती का अंकभार दिया गया है तो यहां पर जो है सत्ता की साजेदारी साथियों संगवाद तो यह सत्ता की साज जाती संगर्श और यह लेंगिक मामले जल संगर्श और आंदोलन यह सारी चीज़ें जो है साथियों यह हम पूरा पूरा पढ़ते हैं लोकतांत्रिक राजनिती में और इसका अंकभार भी आप सभी को ग्यात होगा कि लोकतांत्रिक राजनिती का अंकभार जो है वो भी कि अंत में चोथा भाग सामाजिक विज्ञाद का चोथा भाग मतलब चोथी पुस्तक की बात कर रहाँ जिसमें विकास शात में भारती अर्थव्यवस्ता के छेत्रक मुद्रा और साख और वैस्वी करन किस प्रकार वैस्वी करन सीधित बागरा प्रश्णों बनता एकसर तो य और तसास्त्र भी आपके सामने है साथियों, यह 20 जसमें आपका मान्चित्र भी रहेगा, तो मान्चित्र हो सकता है कि भूगोल से बन जाए, तो यह paper का analysis है, जिसमें पवनसर आपको बताएंगे कि किस प्रकार सामाजिक विज्यान का paper रह सकता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे गणित विग्यान है उसी तरह यहाँ पर भी देखे खंड अ में आप देखे बहु वेकल्पिक प्रस्न है नहीं आपको options मिलेंगे सही जवाब आपको बरना है और लिखना है जवाब या क्या यहाँ करने क्या आप सकता नहीं है आप सीधा जवाब लिख सकते हैं तो यहाँ पर भी देखो पहला प्रस्न है उसके अंदर यहाँ पर प्रस्न चल रहे हैं टोटल बारा प्रस्न आप देखिए और दूसरा प्रस्न जो है बाग का उसमें रिक्तिस्तान की पूर्ती करनी है और यह सारे आपके रिक्तिस्तान चल रहें अब Часire सवाल में अतीर लगुतर नात्मत में देखी एक है एक सब्द में भी देख सकते हो, या एक पंक्ती онगर्दि में ढई सकते हैं तो यह भी आपके एक एक नंबर के चलने बाट करें प्रश्न संक्या तीन इसी तरह खंड वह की बात करें, यहां थोड़ा से आपके सब्द सीमा बढ़ानी, पचास सब्द बोलें, अब थोड़ा बहुत लमसम हो सकता है, ठीक है, चार से लगा कर 16 नंबर तक के प्रस्ण सारे दो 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 नंबर के हैं, तो यह आपके बाग, खंड वह की बात कर ल तो इसी तरह यह जो प्रस्ण आपने दे के सब में अथवा में आ रहे हैं, जो आपको बढ़िया लगे, एज चोईस आप उसे कर सकते हैं, बात करें खंड दलती, तो यहां पर सब्द सीमा डाईसवा नि निबन दातमक प्रस्ण है, तो आपको उसके एकोडिंग, चार चा मानचित्र है, तो बारत का मानचित्र आएवा यह आपको जो है वापर दर्शाणा एक प्लस एक प्लस यह एक एक अंक यह चारो है, इनका वेटे चार नंबर का कुल हो गया है, तो इस तरह का आपको SST का पेपर है, और पेपर आपने अच्छे से पैटन समझ लिया है, सर और मेरे माध्यम से, ठीक है, और आप देखो सबसे वड़ी बात, ग्राप में भी अथ्वा में यह देखो, ग्राप में भी अथ्वा में, तो अथ्वा में एक और ग्राप, ग्राप है, वो भी इंडिया का यह देख लीजे, आपको इन चारो, आपको इंडिया के मैप में दर्शाने चार नंबर का तो आप चाहे तो उपर वाला मानची तरन चाहे तो नीचे वाला जो आपको बड़िया लगे जो आता हूँ वो कर सकते हैं ठीके अब बात करतें नेक्स्ट बिए सब्जेक्ट संस्कृत की तो साथियों संस्कृत विशे सभी भाषाओं की जननी जि समय दो घंटे 45 मिनट अब जरा इसका देखते हैं कि क्या है प्रकारवार अंक भार तो सर बताएंगे कि कोई विशेश बदलाव नहीं मुझे कोई बदलाव नहीं लग रहा है यहां पर सारे वोई वस्तुनिस्ट अति लगुत रातमक लगुत रातमक दिर्ग उत्री और न दिर्ग उत्री हैं लगुत रातमक में दो अंक दे दिया और यहां पर तीन अंक दे और आखिर में बड़े प्रस्ने जो की विकल्प में दिख रहे हैं तो यहां पर वही पैटर्न आपको नजर आएगा दोस्तो कोई बदलाव नहीं है इसलिए बिलकुल भी घबराने की आ blending नहीं हैं अब वेटेस द्या आया उस पर में बात करता हूं तो सफसे पहले विकल्प योजना यहां पर आंतरिक दे रखाय कर विश्यवस्तू का अंकभार तो सबसे तो साथियों यहां पर मैं बता दू कि गद्यांस और पद्यांस की बात की जा रहे हैं तो हो सकता है कि इनी मैसे MCQ बने इनी मैसे आपको विकल्प दियाद है जैसे गद्यांस दे रखा है और उसमें आपको ABC वाले कुशन दे दी ABCD वाले मतलब बहुच है नात्मक प्रशन आ आपको स्लोग जो है उसका भी दो अंक का वेटेज यहां पर दे रखा है और उसका अनवयम जो लिखना है उसका भी वेटेज कितना दिया गया है दो प्रश्ण का निर्मान करना तो प्रश्ण निर्मान का भी वेटेज आपके सामने हैं दो अंकों का रहेगा उसी प्रकार एकस गद्यांस हिंदी भाशायाम सरल लेखनम यहाँ पर इसका भी जो है दो अंकों का वेटेज और उसी प्रकार अब संस्कृति भावार्त लेखनम इसका भी वेटेज कितना है दो तो यहाँ पर और अनुप्रियूक्त व्याकरण व्याकरण में आपका सबसे ज़ादा वेटेज दोस्तो व्याकरण तो व्याकरण में क्या-क्या रह सकता है साथियों तो व्याकरण में आपकी पूरी संस्कृत की जो व्याकरण जो जो भाग आपके संभिलित किये गए तो वो सारे इसमें रहेंगे तो ये है साथियों संस्कृत का पूरे 80 अंको का वेटेज जिसमें आपको अपठिता अवबोधनम भी दिखाई दे रहा है कितने अंको का है दस पाठ्य पुस्तक के प्रशन उत्तर भी है जिनका यहाँ पर दो उसी प्रकार संकेता धारितम अपचारिकम अत्वा अनुपचारिकम पत्रम लेखनम यहाँ पर इसका भी चार अंको का वेटेज मतलब यह पत्र लेखने साथियों जिसमें आपको खाली जगा दे रखी अंको रहेगा दोनों और में रहेंगे साथियों देखो यह प्रशन आपको और में दिखाई दे रहे हैं मतलब यह बड़े प्रशन हैं और में रहने वाले हैं उसी प्रकार हिंदी भासाया वाक्या नाम संस्कृत भासाया अनुवाद इसका भी वेटेज यहाँ पर कितना रखा है चार और घटना क्रमस्य संयोजनम अत्वा सुल्देशु वाक्या निर्मानम इनका अंकभार कितना है तीन तो इन सब का अंकभार जो है वो कितना रहेगा असी मतलब यह पूरे असी अंकों का पेपर है बिलकुल ठीक तो पवन सर कैसा है यह पेपर और इस बार बो जो है वो सोच रखा है कि जो विद्यारती है अच्छे से पास होना चाहिए क्योंकि जो है उनके सेलेबस में भी बदला हुआ है पेपर का टाइमिंग भी चैंज हुआ पेपर पैटन भी बदले हैं कभी आपको मालूम हो सर एमसी क्यू टाइप के क्वेस्चन नहीं आते है लेकिन इस बार जो है कि नई पहल है एमसी क्यू रिक्तिस्तान बरने वाले तो विद्यारती के लिए बहुत ज़्यादा है सपोर्ट मिलने वाला है बहुत अच्छे से उत्रीनी नहीं सांधार टोप भी करने वाले हैं विद्यारती एक बात मैंने यहां पर अब्जव की इ इनका उत्तर एक शब्दिया एक लाइंग का होता है वह भी बारा प्रश्न है तो बारा और च्छे अठारा और बारा तीस मतलब तीस अंकों का खेल तो जो है ना वह बिल्कुल छोटे प्रश्नों पर आधारित है बिल्कुल सरे और उने आप में माइने भी रखते ही तीस म मतलब यह हिआ की अब आपको जो है वह थ्यूटे प्रह पर ज्यादा टार्गेट करना क्यूंकि बढ़े प्रस्न्यों तो कॉमन रहें जो तो OR में रहेगा तो वह आप को करने में इतनी परेशान이 नहीं होगी पर छोटे चोटे चोटे प्रश् incentives जो इतने सारे होने से यहां पर अत्वा में नहीं है जैसे आपने टिक किया तो आप पे सही है या राइजरी प्रोबेटी 50-50% किया तो सही होगा या गलत होगा तो यहां आपका जो है पेपर जो है डिसाइड करना है कि किस तरह आपके नंबर आएंगे अच्छे से इनको अटेंड करना इन पर ज् देख पा रहे हैं यहां पर बहुचैनात्मत प्रश्ण हैं और बिल्कुल इजी वे में आपको क्लियर दिखाई दे रहे हैं और भविश्य के अंदर हम इनहीं प्रश्णों पत्रों का या इसी प्रकार से आधारित मॉडल प्रश्ण जरूर लेकर आएंगे बिल्कुल भव सके इस बार आराम से टॉप करने का मौका जो है वह आपको मिलने वाला है दोस्तों इसे आपको नहीं भुनाना है लगातार प्रयास करना है आप सभी को बिल्कुल और हर प्रश्णों में बड़े प्रश्णों में अत्वा वाले मिलने विद्यार्दु के लिए बहुत जो है सोने पर सुहागे जैसा मौका है अराम से अटेंड कर सकते हैं बार बार अत्वा नजर आ रहा पेपर बड़ी बड़ा बंडा लेकिन उनका विद्यार अंग्रेजी विशेका भी वही अंकभा रहेगा दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि दसवी का इंगलिस का जो है वो भी असी अंकों का वेटेज पूरा दो घंटे 45 मिनट और अंग्रेजी भासा है यह आपको पता है तो यह भासा पर आधारिक जैसे अंग्रेजी हुआ है वो कितने है दोस्तों 12 और इच वरन यहां पर दिखाई दे रहा है तो यहां पर उसका टोटल वेटे hydrogen मार्क्स का वो कितना हो जाएगा दोस्तों 15 वेटेज यहां पर रहेगा यह बारा मार्क का यह पेपर रहेगा मतलब 12 मार्क्स कितने है 12 तो इस प्रकार से जो है अब देखो यहां पर जो अंग्रेजी के अंदर ये बात मैंने अब्ज़र की तो जो एमसी क्यूब जो बन रहे हैं वह पैसेज मेंसे बन सकते हैं पैसेज जो होता है आपको एक पैसेज दिया हुआ होगा जिसको आप हमेशा उसमें से आंस स्क्रिट हुआ अंग्रेजी हुआ ये भाशा पर किस प्रकार एमसी क्यूब रहेगा तो वह मैं आपको क्लियर कर दू सात्यों घबराने की आवशक्ता नहीं है वह आपको पैसेज मैंसे ढूंड कर बढ़िया तरीके से जो आपको चारों विकल्प मैंसे एक विकल्प लग आपके पास 13 ठीक है अभी पेपर पैटन भी देखेंगे ये भी कन्फीजन दूर हो जाएगा सर कितने कैसे प्रस्ण रहेंगे अभी आपको इंग्लिस का पेपर भी हम दिखाएंगे ठीक है तो तेरा क्वेश्चन है हर क्वेश्चन दो नंबर का है 13 टूजा 26 है ठीक है आ 19 टूट यह तो क्वेश्चन नंबर है कि 19 से 22 नंबर प्रस्ण तक ठीक है टोटल चार प्रस्ण फोर त्रीजा 12 और इसी तरह यहां पर भी तीन प्रस्ण हो रहे हैं पास एक्संड के 3-4 जा 12 नंबर के ठीक है तो यह आपके यहां पर भी 80 नंबर टोटल हो रहे हैं और आपका ग्रामर भी रहेगा फर्स्ट फ्लाइट जो आपकी बुक है उसमें से भी क्यूशन आने वाले हैं तैयार रखना वो पढ़ने के लिए तो यह है दोस्तों यहां पर जो आपकी पहली बुक पर पहले में बात करो फर्स्ट फ्लाइट जो 25 अंक यहां पर सबसे पहला क्योंकि मेरा निशाना अमेशा बड़े पर होता है बड़े को टारगेट करता हूँ यहां पर तो फर्स्ट फ्लाइट यहां पर है 25 अंक उसी प्रकार दूसरी फुट्प्रिंट विदाउट फिट यहां पर जो है आपकी दूसरी बुक वो कितने की है दोस्तों 13 मतलब दौ दौनों बुक्स क्लियर कर दी मैंने दौनों बुक्स क्लियर कर दी और 25 और 13 38 आपके सामने साथियों दोस्तों यहां पर लेटर और इमेल की बात करूं तो लेटर और इमेल कितने मार्स का हो गया चार यह ग्रामर का पोर्शन हो गया इस्तोरी की बात करूं तो इसका भी य यह reading जिसके अंदर हम क्या देख सकते हैं तो reading के अंदर यह हो सकता था कि आपके यहाँ पर एक पूरा paragraph हो सकता है उसमें आपको mc cube जो है वो शायद यही से बने उसी प्रकार grammar जिससे fill in the blanks बनने वाली है तैयार रहना साथ यह फिल in the blanks बनने के लिए क्योंकि grammar में जो भी topics मिक्स रहेंगे वो सारे के सारे चाहे टैन सो चाहे कुछ भी हो वो सब यहीं से बनने वाले है तो यह है पूरा marks distribution जिसको मैंने आपको समझाया है और देखिए जैसा कि मैंने कहा और आपके सामने प्रशना आपके सामने मुझे बताने क्या आउशकता ही नहीं सेक्शन ए र बिल्कुल यह देखिए विकल्प आपके सामने है फटा फट देखते रहिए और यह सारे questions जो है पैसेज को पढ़कर आपको देखने है आराम से politely आपको पढ़ना है पैसेज को और यह जो questions है इन पैसेज पर आदरिक इनके आपको जवाब देने चाहिए फिलिन दब्लां आपके सामने हैं और यहाँ पर ग्रामर का active पैसी हो indirect direct हो यहाँ पर tense की बात करूँ यह सारे के सारे आपके रहेंगे fill in the blank जो कि आपके सामने दिखाई दे रहें बिल्कुल crystal clear दिखाई दे रहें तो साथ यह ग्रामर का portion यहाँ पर दो section एक ही हमने बात कर ली अब मैं बात करू section B और जैसा कि आपको बता है section B मतलब बात करनी पड़ेगी books की और दौनों books जो कि आपने देखी होगी और दौनों books में है a letter to gold जो आपका chapter है the trees the thief story इन में से question answer बंदे पर साथियों यह section B है मतलब पवंसर यह दो अंकों का रहेगा इनके तो यह दो अंकों का यहाँ पर है दो दो अंक इनको मिलने वाला है section B के फिर अगेन वापस रीड़ पैसिज गिवन बिलो एंड आंसर मतलब वापस पैसे जा रहा है और उसमें से भी कुशन बन रहे हैं यहाँ पर दो कुशन उसको आपको हल करना है सौल करना और इनका अंक भार भी दे रखा है चार तो देखो पैसिज बड़ा माइने रखने वाला इस बार और साथी साथ दौनों बुक्स का वेटेज भी आपने देखा है section C की बात करें अंक भार जादा है पर विकल्प मिलेगा आपको साथियों यहाँ पर विकल्प मिलेगा सबसे बड़ी गहर करने वाली बात है section C और section section C और अब section D की बात करूँ अगर मैं तो चार अंकों का वेटेज है यहाँ पर जिसमें letter और email दोनों में से आपको एक करना और मुझे पता है कि मेरा विध्यारती जो है वो ज्यादा तर email पर टिक करता है खेर कोई बात ने पर आप किसी को भी कर सकता है choice आप पर रहेगी फिर story writing की बात करें तो आपको यहाँ पर story writing पर वो भी बेहद आसान कर दिया है पावन सर मैं आपको बता दू कि यह जो story writing आप देख रहे हो जिसमें इनको पहले से ही यहाँ पर अलग-अलग जगाओं पर fill in the blanks आपको दिख रही है इन विध्यारतियों को इन ही को फिल कर है तो यह section D और उसके बाद आपको एक image दे रखी होगी और इस image पर आपको paragraph लिखना है और में रहेगा दोस्तों यह भी तो आपको image देख कर बताना है कि आप इस पर कितने words दोस्तों words देखना words limit भी दे रखी है 150 to 200 यह paragraph आपको लिखना है जो image आपको दिखाई गई है उ आसा के सभी जितने भी चाहे तीनों भाषाओं हिंदी की बात करूं संस्कृत की बात करूं या अंग्रेजी की बात करूं इनमें जो paragraph होते हैं गद्यांस पद्यांस होते हैं उनमें तो आ रहे हैं mc cube type grammar का जो portion लिया गया सर जो मैंने बहुत अच्छे से विसलेशन करने के बात बताए grammar portion जो है उसमें fill in the blanks बन रहे हैं और book में से बन गए इनके question answer विसे इन चीजों पर ही आपको focus करना है जैसा कि सर ने आपको बताया तीना जो आपके भासा वाले subject हैं उन पर आपको command है और command जो है और अच्छे से आपको दिखा देनी है अब बात करते हैं अग गंटे 45 minute और total maximum marks जैनी 80 और आपको लाने भी 80 है ना सर बिलकुल 80 अंकों का paper रहेगा और 80 अंक पूरे लाने है साथियों इतनी तैयारी करनी है और आज से ही रणनिती बनानी शुरू करनी है तैयारी नहीं करना है इंतजार नहीं करना है सर इसका paper pattern भी मुझे तो Sam लग रह है कि कौन से chapter से कितने number का व्याकरन कितने number की आ रही है बस यह आपको जो है language वाले subjects पर wishes ध्यान देना है और वो भी हम आपको अच्छे सा भी बता देंगे बिलकुल तो देखो यह विशेवस्तू हमारे सामने आगे सबसे पहले आ गया है अपठित बोद जिसमें मैंने कहा गद्यांस और पद्यांस याद रखना दोस्तों McQ बनने जा रहे हैं इन्हें से इस बार बिलकुल बदलाव है MCQ बनेंगे इनहीं गद्यांस और पद्यांस में से ये व्यावारिक व्याकरन की अगर मैं बात करूँ तो साथियों तैयार कर लो आप तो ये जो व्याकरन है ना उसको बूस्त करना है आपको पूरे दस अंक यहाँ पर तो गध्यांस पध्यांस में तो मैं यह मान कर चलता हूं 10 संक मिल गए यह इक कंफाम है क्योंकि जब मैं छोटा रहा भूंसर तो मुझे पक्ता पता रहा कि मैं गध्यांस पद्यांस तो कर ही लूँगा काफी बार तो सर पढ़ते ही नहीं थे हम सोचते थे वहीं पर अटेंड करेंगे और अच्छे से लेकर भी आ जाएंगे लेकिन आपको ये रिस्क नहीं उठाना आपको अच्छे से पढ़ना है गड्यांस और पद्यांस को और उन पर आधारिक प्रस्नों को करना और वो भी सर संधी भी पढ़नी समास भी पढ़ना तो यह दोस्तों व्याकरन की बात कर लिए और यह पूरे-पूरे-दस अंक चाहे संधी समास उपसर्ग प्रत्याय जो भी आपके पाठ्यक्रम में है तो यहां पर वो सब करना है और पूरे-दस अंक फिर देखो आज़ो पुस्तकों पर तो यह सबसे पहले आपके मैं बता दूँ आप सभी को पता है मैं हिंदी नहीं पढ़ता न पढ़ाता फिर भी मुझे पता है कि दो किताबे हैं जिसमें एक किताब तो यहां पर सितिज दिगरी है और एक दिगरी है कृति का यह मैं राजस्थान बोड़ की विद्यारतियो की बात कर रहा हूं यह भी मैं आपको जानकारी देदू तो यहां पर जो है गध्य और पध्य सितिज के दो भाग है एक भाग गध्य है और एक भाग पध्य है तो दोनों का वेटेज बिलकुल समान दिया और 38 अंकों का वेटेज दिया यहां पर सितिज का और कृति का जो आपकी भुक है उसका वेटेज कितना है दस तो यहाँ पर दोनों पार्टे पुस्तकों में से बनने वाला क्या है यह भी आपके यहाँ पर चिंता होगी सर क्या बनेगा इन मैंसे तो जादा तर इन मैंसे प्रश्णोतर बनेंगे छोटे और बड़े दोनों टाइप के साथियों तो तैयार रहना अब बात करूं में रचना अर्थात निबंद की निबंद तो आता ही आता है जब से मैं पढ़ रहा हूं तब से निबंद आ रहा है और आज भी निबंद आ रहा है और शायद भविश्य में भी निबंद रहने वाला सर आप पढ़ते थे तब न विकल्प मिलने वाले मतलब वहां भी चोईस बिल्कुल अभी पेपर भी देखेंगे सर जो सेंपल पेपर आया वहां पर और इनको जो है क्रिश्टल क्लियर हो जाएगा जैसा कि आप कह रहेंगे बिल्कुल विकल्प होंगे उसमें से एक करना है कोई बड़ी बात नहीं यह बिल्कुल आना ही यह भी पहुत पहले से चलती वी प्रथा है और साथ ही साथ जो नई चीज जो मैंने अब्जवनी की पर इन दिनों में देखा गया है आजकल एडवर्टाइजमेंट इंग्लिश में एक वर्ड यूज होता है एडवर्टाइजमेंट तो यहां पर जो है विज्यापन मतलब कोई एक टॉपिक दे रखा होगा विज्यापन होगा पर साथियों गवराने की आवशक्ता नहीं आपको क्यों कि और में होगा तो बिल्कुल नहीं गवराना और यह असी अंकों का पेपर मतलब यह तो पूरे हमारे हैं यह मैंने आपको बता ही दिया अ अनुसासन में इस पैटर्न को फॉलो करता है तो अराम से सो नंबर यानि अपने पैरेंट्स का सपना अपना सपना जो क्लास देखता है कि टॉपर करूंगा अराम से कर सकता है अनुसासन ही सर वो कुंजी यह साब साब बोल दिया विद्यव पैसेज भी इन्होंने आपके लिए देखो एक श्टोरी की रूप में आपको एक संदेश देने के लिए यह इन्होंने समायोजित किया है तो यहां पर अपटित गद्यांस है आपको इस पड़्यांस को पढ़कर MCQ टाइप यह क्वेस्चन सेगी गद्यांस का सिर्षत क्या है अनुसासन कितने प्रकार का है तो वो सब यहां पर आपको मिल जाएगा ठीक है तो यह MCQ क्वेस्चन हो गए गद्यांस पर आदारिक उसके बाद देखिए अपटित काव्यांस भी आया है इस पर भी आदारिक भी MCQ आप देख लीजे एक एक नंबर के तो यहां पर आप अच्छे से भी विश्चन करोगी तो इन प्रस्नों का खोज यानि उत्तर भी आपको यहीं पर मिल जाएगा यह बहुत बड़ी चीज आपके लिए यहां पर एक बात बता दू जो MCQ आप देख रहे है ना जैसे यहां पर उचित सीड्सक का दे रखा है यह बड़ा खतरना गया इतना आसान है पहले सीड्सक आप अपनी चोईस पर लिखते थे तो शायद गुंजाईस होती थी पर मुझे लग रहा है अब आपको यहां पर ढूंड़ना पड़ेगा और बिलकुल सही सटीक निशाना होन अची क्योंकि सारी शब्द मैं देख रहा हूं बिलकुल करीब के शब्द है तो इतना आसान मत समझना दोस्तों हिंदी को हलके में मत लेना वरना बिंदी लगते में समय नहीं लगेगा तो यह विशेश ध्यान रखना आप लोग इसी तरह देख लिए इस पर गद्यांस प फिर खाली जगा आ गई उपसर्ग आ गया प्रतिय आ गया अरे बिलकुल जो मैंने कहा ना एजिटीज फॉलो कर रहा है मतलब मैंने बड़े धंग से उसको विशलेशन करके फिर आपके सामने आया देखो पहला यहां पर संधी समास लोकोक्ती मुहावरे अरे दोस्तों सब कुछ है हमारे यहां पर सब कुछ बता दिया होगा सर ने बिलकुल क्लियर बताया होगा क्या क्या कैसे पढ़ना है तो उतकर्ष के विद्यारती इस पेपर को नी छोड़ेंगे दोस्तों फोड़ कर आ जाएंगे उतकर्ष के स्टूडेंट्स मतलब यह पेपर उनके लिए बेहद आसान बनने वाला है इतना सरल आता है क्या सर यह तो अभी हमको देदो अभी हातपाती कर लेंगे निप्टा रख कर लेंगे बिलकुल आगे बढ़ते हैं खंड बह पर खंड बह की बात करें तो यह दो दो नंबर के प्रस्णर मुझे लग रहा है कि यह सर इनकी पा यानि आपको उनका परीचे जीवन परीचे आपको लिखना है जै संकर प्रसाद गिरीजय कुमार माथूर यह अथवा में आराम से आप जो भी बढ़िया लगे उसका जीवन परीचे लिख सकते हैं बात करें खंड सा की तो यहां पठित गद्यान से वो अपठित ते यह प प्रसंग व्याख्या ठीक है तो व्याख्या इनकी करनी है उसके बाद 18 प्रसंग में देखी पध्यान सा आ गया वो गध्यान से यह आपके पध्यान से होगे पठित और यहां पर भी अत्वा है और 1 प्लस 2 इक्वल 2 3 यानि सा प्रसंग व्याख्या और सब्द सीमा भी अत्वा में है और यह आपकी किताबों से प्रसंग है अब मैं बात करूँ अगर खंड द जैसा मैंने कहा था और पवंसर ने कहा था हम तो बच्पन में निबंद करके आये देखो निबंद देखो आपके सामने पहला है रास्त्री एकता एक निबंद तो यह हो गया इन बातों का ध्यान रखना देखो तीन मेरे साब से एक और होना चाहिए देखते हैं पर तीन तो मिली गया बिलकुल यह देखो चौथा भी दिखाई दे रहा है मात्र भासा मतलब चार निबंद मैंसे आपको तो किवल एक करना है और अंक कितने मिलने वाले हैं चार अंक याद रहें देखो टॉपिक भी आपको दे रखें जैसे क्या क्या रहेगा उसके अंदर वो भी आपको दे रखा है साथ ही दूसरा यहाँ पर पत्र की बात करें तो यह पत्र आ गया आपका नाम गौरव है आप अपने विद्याले की क्रिकेट टीम के कप्तान है प्रधान लेखन देखा और अंत में यहाँ पर अत्वा जो मैंने कहा आजकल नया जुड़ा है एडवर्टाइजमेंट विज्यापन की बात करें तो यह फूलों से बनी गुल्दस्ते हार माला है उसका विज्यापन देना है और कला अंकूर संस्ता की कला विधी से संबंदित पैंट स्क्षिक अधियापन लिए चार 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 बारा अंग्प सेक्शन डी की बात कर रहा हूं यहाँ पर 14 में रहेगा बिलकुल रहेगा आपको विकल्ब जो आपको बढ़िया लगे तो कैसा लगा यह पूरे छे विशेयों का समावेश बिलकुल सर एक चीज में यहां भ लिया गया और आप बाकी निबंद भी देख सकते हो जो हमारे डेली लाइप से जुड़े है वो निबंद है आप देख लिए कोरोना वाय संक्रमन से बचाव के उपाए उस तरह सा निबंद भी यहां सामिल किया निकोरोना पर आधरी जो करन्ट टॉपिक से उस पर आधरी न कि मैं सभी छे सब्जेक का पूरा निचोड़ बता दिया कि जो सैंपल पेपर आये हैं वो किस तरह के क्या वेटेज रहेगा हर सब्जेक की हमने बात करी और विद्ध्यारतियों को पूरा बली बाती समझ में आ गया होगा बिलकुल साथ मैं यहां पर पवंसर को कहूंगा पेपर क्या रहेगा एक बहुत बड़ी समझ्या थी उसको तो यहां पर राजस्तान गोड़ने खतम कर दिया है और समय रहते करा तो अभी आपके पास समय है तो अब तैयारी और ज्यादा मजबूती के साथ करनी है साथियों और रही बात इनकी सॉल्यूशन की बच्चे कह रहेगा और टीचर जो हमारे सब्जेक्ट के एक्सपर्ट है वो आपसे जरूर हुबरू होंगे पर फिलाल हमने पैटन और ब्ल्यूप्रिंट का नमूना आपके सामने रख ही दिया है और स्टुडेंट हम बोर्ड परिक्सा को लेकर हर जो भी आपके साहयक आपके हो सकता ह हम हर तरह का वीडियो बनाएंगे चाहे मोडल पेपर सोल्यूशन हम भी हमारे इस तरह पर मोडल पेपर जारी करेंगे बोर्ड पेपर जो आएगा उसको भी सौल कराएंगे हर तरह के आपके साथ है आप निश्चिंत रहे बढ़िया बस आप तयारी करिए अब हम यहां पर आप लोगों से इजाजत लेंगे आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद